मसकार दोस्तों आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल हिस्ट्री विंद्रिंदर में दोस्तो आज की यूडियो में हम हिस्ट्री से लिटिड़ कुछी important questions को करने वाले हैं और यह जो कोशन है में हरी सिंधाकर के द्वारा प्रवाइड करवाई गई है तो दोस्तों अब चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब जूर कर लें धन्यवाद पैरा प्रसन है यहाँ पर निम्रित में से कौन सी यूरोपिया कंपनी भारत में अपनी स्थापना और स्थापन के अनुसार सबसे कम समय तक रही तो राइट अंसर है उप्सन बी यहाँ पर डेन डेर मरक की जो कंपनी थी नेक्ट कोशन है वह पुर्तगाली गवरनर कौन था जिस नेटर की गुजरात और मिसर की सियुक्ट सेनाओं को प्राजित किया था और द्वीव पर अध गया दी गई है तो राइट अंसर है ओप्सन यहाँ पर चटगाओं को नेक्स्ट कोशन है निमिलिक में से अच्षत्य कतन की पहचान के जिए तो भारत ने प्रेंटिंग प्रेस का प्रतगालियों ने पंद्रों चपन में गोव में किया बिल्कुल सही है प्रतगालियों का प्रतगालियों भारत में इस्था पैता कला की गोतिक शहले का विकास किया ये भी सही है नेस्ट कोशन है निमिलिक में से किस स्थान पर डचों ने गुस्तावोल फोर्ट का निर्मान करवाय था तो राइट अप्सन डियां पर चिंसुरा में नेस्ट कोशन है मेरियट का निमिलिक कतन किस गवर्नर फ्रांसेशी गवर्नर के लिए था उसने भारत की पोंजी मदरास में तरास कर भ्यानक भूल की कलाईव ने इसे बंगाल में खोच लिया तो राइट अप्सन सी यहां पर डूपले नेस्ट कोशन है निमिलिक में से कौन सा नाम भारत में स्थापित फ्रांसेशी वेपारी कंपनी का था तो इसके 164 में भारत में व्रांसेशी इस्टिटिया कंपनी की स्थापना होती है नेक्स्ट इसे निम्लित में किस करनाटक यूदोलर् युदोल नेक्स्ट केंदल है नेटित हुई तो रहेज़ों से फ्रांसे यूदोलर्प से किस सेनापती के निक्तितों में प्राजित हुई त्राइट रंसर है उप्सन सी लाली नेक्स्ट कोशिन है भारत में युरोपिय कंपनियों के सही जाने का करम जाने करम पुछा गया है आने का नहीं पुछा गया है तो को मैं कोशिन को बड़े ध्यान से पढ़ना है तो पहले सबसे पहले डेन फिर डच फिर अंग्रेजी फिर फ्रांसिस सबसे आनत में पूर्टगाली यहां से गए थे 1961 में नेक्स्ट कोशिन है निमलिक में से किसके निर्देशन में दोनों उंग्रेज कंपनियों का सियुक तरूप से विर्या हुआ था तुराइटन सरहा उप्षन बी आर्ल ओफ गोडोल फिन नेक्ट कोश्चन है नमनिति में से बंगाल के किस सुभेदार की अनुमती से कमपनी ने बारा सो रुपे में कुलकता समेत तिन गाउं की जमिदारी प्राप्त की थी तुराइटन सरहा उप्षन बी अजी मुश्यशान आज हमने शुबह एक कोश्चन क्या हुआ था नेक्स्ट कोश्चन है नमनिति में से किसे मदरास के स्थापक कहा जाता है तुराइटन सरहा उप्षन यहाँ पर डी फ्रांसिस डे 1649 में उन्हें मदरास की स्थापना की थी नेक्स्ट है ब्लो वाटर प्रोशी इन मिनित में से किसे समनित है तो वो है अलमेडा से अलमेडा जो की पुर्टगाली गोवर्नर थे नेक्स्ट कोश्चन है पर्थम करनाटक युद किस संधी के द्वारा समाप्त हुआ तुराइटन सरहा उप्षन ए एक्शला शौपिल की संधी नेक्स्ट कोश्चन है फ्रांसेश इस्ट इंडिया कंपणी की स्थापना के समय फ्रांस में किसका सासन था राइटन सरहा उप्षन भी लुई चोधमे का 16-14 में फ्रांसेश इश्ट इंडिया कंपणी की स्थापना होती है मुलिक में से किसके दवारा उड़ोप की यांत्रिक घड़ी भारत में सरो पर्थन लाई गई थी पूर्तुगाली उदरा सोलgewी स्थापधी में निचे दिये गए उड़ोपियन उड़ों में से किसने भारत बर्स में पर्थम करनाटक उड़ बढ़का दिया तो रैटनसरा उप्षन भी अस्ट्रिया का उत्रादिकारी युद़ नेँश्ट है अंग्रेजुने मदरास का पट्टा कहाँ से प्राप किया रैटनसरा उप्षन भी चंद्रगरी नेक्स्ट क्योश्ट है निमलिक्ति मेंसे किन दो स्थानों पर Danish East India Company ने अपने कार्थाने स्थाप्त के थे तो रिगत रहाए तनसर है अप्षन बीष से रामपुर और त्रंग कोंबार नेक्स्ट क्योश्ट है निमलिक्ति मेंसे कौन सी खटना दिवित्यक नाठक यूद से सम्मंदित नहीं है तो राइटन्स रहो जाएगा उप्शन यह स्तरा सो स्तावन से स्तरा सुत्रेश्ट के इमद्ध है लड़ा गया तो इसमें डूर जो इसमें बुक लेने चंदा सहाब का और कलायो के अनवरुदिन का समर्थन कया यह सह़ी है इसमें चंदा सहाब और अनवरुदिन दोनों ही मारे गए और इसका अंत अपने छरी की संदी से हुआ यह भी सही है बाकिस में यहां पर जो राइट अंसर हो जाएगा अप्शन ए यहां कथन सही नहीं है जो तेक नाटरी यूद से नेक्स्ट है किले उर्ण के स्थान का हमें मिलान करना है तो फ्रांसिस फोर्ट सेंट डैविड तो यह था झेल खड़ड लौर में फिलियम फोर्ट करकत्ता में और फोर्ट सेंट जोरज मादरास में फोर्ट लुईस्वांडिचरी में नेश्ट कोश्चन है डचो द्वरा भारत में से किस का निर्यात नहीं किया जाता था तो नील, सोरा और सुतिवस्त्रों का भारत से निर्यात करते थे जबकि अफिम का नहीं करते थे अफिम का याद अफिम तो पहले है भारत में बड़ी मात्रा में होती थी तो इसका निर्य निमलिक्त में से कौन बंगाल का पर्थम अंग्रेज गोवर्नर था तो राइटन सरा ओप्षन बीयाँ पर विलियम हैजिज नेश्ट क्वेशन है अंग्रेजों को निमलिक्ज में से किस भारतिय सक्ती के विरूद सरोपर्थम राजनेतिक सफलता फराप्त हुई राइटन सराय उप्षन ए बंगाल में नेश्ट है बंगाल के किस नुआब ने सरोपर्थम अंग्रेज और फ्रेंच कंपनियों की गतिविद्यों को नियंतित करने के लिए कुलकता और चंदर गिरी चंदर नगर की किलेबंदी का विरूद किया राइटन सराय उप्षन सी अलिवर्दी खाने नेश्ट कुश्शन है निमिलिक्त में से किस इत्यास कार के नुसार तेश जून सत्रह सो इस्ताओन एसवी को भार्त में मध्य कालेन यूग का अन्ध हो गया और आदनिक यूग का सुभरम हुआ तो राइट राइट रहा है उप्सन A. जदुनाज सरकार तो मैं इसको याद करने का जो मेरा तरीका था वो अधू और जदू था आप भी ऐसे को अपना कुछ तरीका S.O. ट्रिक्स अपना सकते हो अपनी बनाई ही ट्रिक्स हमें से याद रहती है दूसरों की नहीं Next Question है British Company को बंगाल के 24 प्रगना की जम्मिदारी किस के बाद मिली Right answer है उप्सन B. मीर जाफर को पर्थम बार नुवाबी मिलने पर जबन को प्लासिके बाद नुवाब बना जाता है Next Question है निमिलित में से कौन सा एक कथन अंग्रेग और बंगाल के बारे में P.E. रोबर्स ने दिया तो इसमें राइट रंसर है उपसंस C. प्लासी की अपेक्षा बक्षर को भारत में अंग्रेजी प्रभुसत्ता की जन्भूमी मानना कहीं अधिक उप्यूक्त है नेक्ट कोईशन है नेक्ष्ट मेंसे किसके द्वारा रोबर्ट कलाईव के बारे में नेक्ष्ट कतन है हमारे टापो में साइध ही ऐसे विक्ति को जन्म दिया हो जो यूद और विचारवी मर्स में उससे बहतर हो तो यह मैं कॉले के सबत थे रोबर्ट कलाईव के बारे में नेंस्ट कोउशन है, निमरिक्त में से क्यों बंगाल कांति म नवाब था लिमरिक्ट में से किस गोविनर्जरनल ने सुसाइटी योफू, सुसाइटी फॉर ट्रेर्ड की सफ न की थी तुराइटंसर नॵाब साहरो बहू उपशने, रोबर ट्लाईव ने Next question है नमलित में से आउद के किस नुआब को नुआब वजीर कहा जाता है क्योंकि वहयावत का नुआब होने के साथ ही मुगल भासा का वजीर भी था तो राइट उन सरा उपसंदू ठिशब दरजंग और इनकी जो मकबरा है वो दिल्ली में स्थित है Next question है निमल्प में से कौन सा एक कतन वाजित अलिशा के बारे में सही नहीं है तो वे अवद के अंतिम नौब थे सही है वहक तरफिया उपनाम से को भी ताइन लिखते थे ये भी सही है इसने लॉड वेलजरी की साइक संदी को सविकार किया था तो ये कतन गलत है इसके कारेकाल में कुछ रशनकार उप लगाकर अवद को प्रेडिस समराजय मिला लिया गया था ये भी सही है तो राइट अंसर जो है इसके बारे में अवद तवाजिदा लिकिशा के बारे में ये उपसंजी गलत है यही अंसर हो जाएगा नेक्स्ट है अवद के किस नुवद के सासनकाल में उसके और अंग्रेजों के द्वारा अवद की बेगमों से जबरदस्ती धन है वो च्छिना गया आइट अंसर है उपसंज भी आसुप दोला के सासनकाल में अंग्रेजों ने और नुवद की बेगमों से जबरदस्ती धन है वो च्छिना था नेस्ट क्वेशन है निमलिक्त में से किसने भरतपुर में 77 जाट राज्य की स्थापना की थी तो बदन सिंग ने नेस्ट क्वेशन है अंग्रेज और फ्रांसिसी कंपनी के बेच करनाटक भूमी को लेकर युद निमलिक्त में से कौन सिद्कालिन करनाटक की राजधानी थी तो उससमें करनाटक की राजधानी अरकौर्ट थी नेस्ट क्वेशन है निमलिक्त में से किस गोवर्र जनरल ने मैसुर के परती एस तक शेप की निती अपनाई तो राइटन स्रह ऑप्सन C. जोनशोर ने अंगल महिसूर यूद और उनके समय होई संदि का सही मिलान करना है तो पर्थब महिसूर यूद मदरास की संदि के साथ समाप्ट हुआ sentence महिसूर यूद मैंगलोर की संदि के साथ नेक्ट है यहाँ पर तित्ते मैसूर यूद सिरंगम पंटम की संदी के साथ समाप्थ हुआ चतुरत मैसूर यूद सायक संदी के साथ समाप्थ होता है क्योंकि इस यूद में जो टिपु सुल्तांथियों मरे जाते हैं और यहाँ का जो प्राचिन वंस था इस से पहले टिपु जो की हैदरीनिस से पहले जो राजमस था उसको सौंप दी जाता है और वहाँ के साथ सक्सायक संदी से विकार कर लेते हैं नेस्ट कोशिन है पुरुका समर्ज यव हमारे पैरों में है यह कोशना किसी ने की थी तो यह है चतुर्थ मैस यूद के बाद वैलजरी ने कहा था नेस्ट कोशिन है निमывает में से कोन सा यूद यह लडाई पर्थम आंगल सिक यूद से समनित नहीं है तो है राम नगर का यूद, बाकी मुद्की का यूद, सबराव का यूद और फ्रोश्चा का यूद ये सभी पर्थम अंगल सिक यूद से समनी थे नेक्स्ट है, निमलित में से किस यूद के बारे में लोड डॉलर जी ने कहा कि हमने भारी खर्च उठा कर एक ऐसी विजय प्राप्त की है जो प्राज्या के बराबर है तो राइटन सरा उपसंडी, चिलियान वाला यूद नेक्स्ट कोशिन है, मराठा पेश्वा बाजी राव दियुत्या द्वरा अंग्रेजों के साथ बेसिन की संदी करने का सरो प्रमुख कान क्या था? तो राइटन सरा उपसंड ए, यश्वत राव होलकर का पुना पर आकरमन कर अकरमन हो गया था इसी कान से, बाजराव जुत्यन अंग्रेजों के साथ बेसिन की संदी की थी पर्थम अंगल मराठा युदि के दुरान पेशवा माधो नरायन राव और अंग्रेजों के भी सालबाई की संदी हुई जिसमें मध्यस्त की भूमे का किसनी निभाई थी तो राइटन सरा उपसंड भी महादजी सिंदिया नेक्स्ट हैं 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट के दुरा बंगाल की गोवर्नेश जनरल को भारत गोवर्नेश जनरल बनाये गया इससे सम्मनित सत्यकतन बताईए तो इसमें जो सत्य है वो राइटन अपसं ए हो जाएगा इस एक्ट का सवरोप लोड नोर्थ द्वारा गटित समिती की रिपोर्ट के अधार पर हुआ नेक्स्ट कोशिन है 1333 का चार्टर एक्ट के संद्रम में एससत्यकतन बताईए तो इसमें बंगाल के गवर्नेश जनरल को भारत का गवर्नेश जनरल बनाएगा ये सही है विलियम बैंटिक भारत का पर्थम गवर्नेश जनरल बना ये भी सही है कम्पनी के व्यपारी के अधिकार 20 वर्ष के लिए भढ़ा दिये गए इसके जो अधिकार थे वो समाफ्ट कर दिये गए थे तो राइट राइट रह जाएगा उप्सन C नेक्स्ट कोश्चन है निमलिक्त में से किस समय अधिको भारत में ब्रिटिस उपनिश्वाद के लिए मुक्त वियपार का चर्ण का जाता है तो थरसो तेरा से थरसो अठावन का जो काल था वो ब्रिटिस उपनिश्वाद के लिए मुक्त वियपार का चर्ण का जाता है अप्षन भी राइट हो जाएगा नेक्स्ट क्वेश्जन है निमलिक्त गोवर्णर्नर्जनर्रल के कालेकाल में रेत वारी वरिभस्था सरोपर्थम लागू की गई थी तो राइट अंसर है अप्षन सिए आपर लॉर्ड हेंसटिंग नेक्स्ट कोश्चिन है निमलिक्त गवर्नर जनरल उनके समय में भी घटनाओं का सही मिलान करना है तो लाड मिंटो के समय में क्या हुआ था ठाल सुन में अमरी सर्वी की संदिय हुई थी अंग्रेज और महाराजा रनजी सिंग के बीच में लाड हैंस्टिंग्स नोने हुआ था नेक्स्ट वर्शन है निमलिक्त गवर्नर जनरल और उनके समय में ब्रेटिस भारत में मिलान करना है बेल्जली ने मैसुर को मिलाया था हैश्टिंग्स ने मराठा क्योंकि इसने त्रित्यम युद्नेतिं तरा अंगल मराठा युद में मराठा को हरा दिया था और और वर्न हिंस्टिंग्स ने बंगाल को नेक्स्ट कोशन है लॉड्ड विल्यम बेंटिंग ने भारत में सती पर्था को किस नियम के अंतरगत अवैद घोसित किया था तो नियम 17-1329 में ये अधिनियम था और उसके सत्रवे नियम के अंतरगत सती पर्था को अवैद घोसित किया गया था, next question है, नमलिक्ति में से किसे भूर आसव की महालवाड़ी वबस्था का जनक कहा जाता है, try transfer है option, D. Martin, bird, next question है, नमलिक्ति में से कौन सा विद्रो सबसे पहले हुआ था, तो वहलोर का जो विद्रो है सेनिक विद्रो, 1806 में सबसे पहले हुआ था, next question है, तो सन्यासी विद्रो यहाँ पर सोरी, सन्यासी विद्रो इससे पहले हो चुगा था, 1700 something में, try transfer option, A हो जाएगा, वैलोर का विद्रो बाद में वो था, 1806 में पताया मैंने, संथालो का विद्रो था, 1856 में, और अहों का युद्र, ये बाद में होता है, next question है, दोस्तो, निमलिक्त में से कौन खासी विद्रो का परमुख नेता था, next question है, निमलिक्त में से कौन सा विद्रो वहाँ के सासक द्वारा किया गए था, क्योंकि एंग्रो इजे ने उसे गद्दी से हटा दिया था, try transfer है option, भी एकच्छे विद्रो हो, next question है, दोस्तो, निमलिक्त में से कौन सा विद्रो वहाँ पड़े अकाल के बाद भी कर्व सूलने के कान किया गया, try transfer है option, ए, सन्यासी विद्रो हो, सन्यासी विद्रो का जीकर, बक्रिम चिंदर चितरजी ने अपनी आनदमठ पोस्तक में किया है, next है, निमलिक्त में से किस विद्रो को पेश्वा बाजी राव जीवित्य तथा उसके परतिनी त्रियंबक दांगलिया ने प्रोसाइट किया था, तो ए, भील विद्रो को, next question है, बंगल में सन्यासी विद्रो की अवदी, ये आ गया, 3770 से 3780 के दुरान ये विद्रो हुआ था, next question है, कोल विद्रो 832 में हुआ का समन्द कहां की कोल जिन जाती से था, आइटनसर है, option A, छोटा नागफूर की जिन जाती, next है, निवलिक्त में से किस अंदोरण को, या किस अंदोरण से हाजी, सरेतुला और दादू, मिया जुड़े हुए थे, तो आइटनसर है, फराजी, तो हाजी के साथ फराजी है, याद रखना आपको, हाजी फराजी, next question है, यहाँ पर अंदोरण दिये गए हैं, उनके कांड दिये गए हैं, सही मिलान करना है, सन्यासी विद्रो का कान था, अकाल और यात्र पर्तिबंद करना, कॉल विद्रो हो, भूमी छिनकर मुस्लिम और सिखों को देना, वेलू थंपी का विद्रो हो, जो यह था अंगरे जो का राजा से दुरुवे भाहर, कॉलापूर का विद्रो, सेनको की छट्नी और उससे बेकारी हो गई थी, मतलब का रोजगार चला गया था, इस कांड से, कॉलापूर के, सेनको ने विद्रो किया था, next है, यहाँ पर दिया गया है, हमें मिलान करना है, चुआर विद्रो हो, दुर्जन सिंग, कितूर, चिनम्मा के नितितों में हुआ था, सतारा, नर्सिंग पाटे करके, और रामोसी, चतर सिंग या चितूर सिंग के नितितों में हुआ, next है, निम्लिक्त मेंसे किस लिहक के नुसार, थार्सुस्तावन की करांती, धर्मान्दों का इसाईयों के विद्रो था, तो राइटन सरहा उप्सन, ALR, रीजि के नुसार, next question है, निमिलिक्त मेंसे 2857 की का का सरकारी एत्यास का सरोपर्थम निक्ट किया गई था, तो राय टैसर है आज ऑप्षन रवेशंदर मजूमदार तो इसके बाद प्रंतु सुनिंदर नाज सेन ने सर्वा पर्थमिन को निक के लिए था प्रंतु बाद में सुनिंदर नाज सेन ने ठरस्तान का सरकारी इतियास लिखा था नेस्ट कोईशन है निमलिक्त में से किस लेहक की रचना थियोरी ओफ दा इंडियन इम्मिनुटी है तो राइटन सरह प्सन बी सची भुशन चोधरी नेस्ट कोईशन है निमलिक्त में से किन दो वेक्षितों के लिए कहा जाता है कि उन्होंने ठरसुस्तावन की क्रांती कि य जिना लंदन में इक्तियार की थी तो राइटेंसर है उप्सन सी अजी मुलाकां और रानोजी बापू वेरी इंपोर्टेंट क्वेश्चन नेस्ट क्वेश्चन है निमलिक्त में से कौन सा कथन राजस्थान की करांती के बारे में रमेश चंदर मजूमदार का था तो राइटेंसर है उप्सन यह है पर्थम राष्टिय संग्राम ना तो पर्थम था नहीं राष्टिय था उनहीं संग्राम था तो राजस्थानी करांती नियोंट से भारत की जो ठालस्थानी करांती के बारे में का था नेस्ट क्वेश्चन ह निमलिक्ति में से डलहोजी की हड़प निती के नुसार किस रियास्त के विलो को बिठी सिरकार द्वारा अनुमती नहीं दीगी थी तो अंग्रेजी अफसरों का दुरूब वहार ये भी था निमलिक्ति में से किस स्थान पर ठास्तावन की करांती का नितव सुरिंदर साही और उज्वल साही द्वारा किया गये था तो अप्सन बी संबलपूर में निमलिक्ति में से किन दो स्थानों पर बक्त खां खान बहादुर द्वारा विद्रो का नितव किया गये था तो अप्सन दिली में बक्त खां और ब्रेली में खान बहादुर के द्वारा विद्रो का नितव किया गये था नेस्ट क्वेशन है इहाइ बाद दुर्णशा की रंगूर में 316 मीं अन्दीव वेक्टीता वेक्टीतीव में से किस इमित्व सबसे आंत में हुई थी undu repaj zur option यहाँ परBAJO क्वा canni ओफ दू ri shot में खेखेगए कि मी इहाँ आ रहाज तो कौन सा एक परिणाम नहीं था तो उवष ऑफ या घप आउना की गांति के बाद कंपणी का किया गया भारते सिर्यों का जातिया वर्लीगण किया गया भारते सिर्यों कि संख्या में अधर्म होती की गई थी नेक्स्ट कोईशन है लॉर्ड कैनिंग का यह कतन कि सासक के लिए विसेशता है यदि विद्रो के खिलाब हमारा साथ नहीं देता तो कल हमें कल ही बोरिया विस्तर गोल कर लोटना पड़ता तो यह था गुवालिर के सिंदिया के बारे में नेक्स्ट है तो स्थास उतामी करांती के परमों केंदर और वहां विद्रो को चलने वाले अधिकारियों का सही मिलान करना है दिली दिली में हर्सन ने किया था कानपुर में कैंपबल और गोलियर में हयूरोज और जल्दिसपुर में वेंसेंट आयारने नेक्स्ट कोशिन है ठाकर कुशाव सिंग निमलिक्त में से किस स्थान के जागिरदार थे जिन्होंने विद्रोडियों का साथ दिया और अंग्रेजी शेना को प्रास्ट किया तो राइस टेंसर है उप्सन ए आहुआ के जागिरदार थे नेक्स्ट है इत्यास में 29 मार्च ठास्थान की तिथी किस काम से याद रखी जाएगी तो इस दिन मंगल पांडे द्वारा क्रांती का प्रणाब किया गया था ब्रेक्पुर छावनी से नेक्स्ट कोशन है निमलिक्त में से किस गुवर्नर जनर के कर्याकाल में भारते उंच नहले अधिनियम पारित किया गया था तुराइटन सरह उप्सन ए लौड कैनिन next question है निमिलिक्ट में से किस गुर्णर जन्र को बहारत में स्थानिय संचासन का जनक मानाता है तोराये टन सराय ओपसन डि लॉड रिपन को next question है निमिलिक्ट में से किस भारत टीय को वाइसरे की कानầी कानी में सरव पर्तम निट के ले ठा तो राइटन सराय उप्सन, C. सतिंदर नात, सतिंदर प्रसाद सिना Next question है निमलिक्त में से कों सा एक मातर यहोदी वायस राय था Very important question तो राइटन सराय उप्सन, B. Lord Reading Next question है निमलिक्त में से किस वायस राय को अपने पज से बरखास कर दे गया था तो राइटन सराय उप्सन, C. Lord Reading Next question है भारत में निमलिक्त में से किस प्रेजिदेंशली नगर में सरवपर्थम नगर निगम बनाने की अनुमती दी गई थी तो राइटन सराय उप्सन, B. मदरास में Next है निमलिक्त में से किस रिपोर्ट अधिनियम में सुझाव दिया गया था कि जहां तक संबव हो सके स्थानिय संस्थाओं में पून लोकप्रिया नियंतरन हो उन्होंने भारी नियंतरन से अधिक्तम सब्तंतरता हो तो राइटन सराय उप्सन, C. 192 का भारत परिशद अधिनियम Next है निमलिक्त में से किस सुधार अधिनियम दोरा विधान मंडलों के सदस्यों को सरोपर्थम परसन पोचिने का दिकार दिया गया था तो राइटन सराय उप्सन, C. 192 का भारतिय परिशद अधिनियम ये सबसे रंबा अधिनियम था जो उसके बाद 1909 में अगला अधिनियम पारित होता है Next है निमलिक्त में से किस अधिनियम दोरा प्रांतों में दोय सासन की स्थापना की गई थी तो राइटन सराय उप्सन, C. 1911 में Next है निमलिक्त में से किस घटना के लिए एक समचार पत्तर सोम प्रकास में निमलिक्त पंक्ती रिखी गई यह घटना ठीक उसी प्रकार है जैसे रोम जल रहा था और निरो बंसी बजा रहा था तो राइटन सरा उप्सन ए डिटन का दिल्ली दरबार जो ठाल सुस्तत्र में एज़ोता है और इलाबाद में Next है दिल्ली दरबार तो दिल्ली में लगेगा Next है Sorry भारत में अंग्रेजों अंग्रेजों की वैपारिक नितियों से प्रभावित होकर यह कतन किस ने कहा यह अंग्रेज पैटिया था जिसने भारते खादियों चर्खे को तोड़ दिया तो यह कॉल मॉक्स की कतन है Next है निमलिक्त में से किस गुवर्नर्स जेनरल के करेकाल में रिचर्ड श्टैची के देख्षता में अकाल अयोग नुक्त किया गए था तो राइटन सरह उप्सन ए लॉड निटन के करेकाल में Next है भारत में पर्थम जोड कर खाना निमलिक्त में से किस थान पर स्थापित के गए था तो रिश्रा में Next है निमलिक्त में से किसे भारत या सिक्षा का मेगाना का अटा का जाता है तो रूट डिश्पैच ठरसच चोवन Next question है शिक्षा महानिदेशक की न्युक्ती सरव पर्थम किस गौर्णर जर्र के समय में की गई थी तो लॉड करजन के समय में Next question है असुतोस मुखर जी और जियाउदिन एहमद निमलिक्त में से किस आयोग के सदस्थे थे आयोग गठित हुआ था Next question है निमलिक्त में से किस का नक्षा एड्मिन लुटेंस और एडवर्ड बेकर द्वारा बनाए गया था तुन नहीं दिल लिका Next question है कुलकत्ता का गोवर्मेंट हाउस का परमुक वास्तुकार था चाल्स वायट ओप्सन ही राइट है Next question है निमलिक्त में से किसे या किस वर्ष जमसेज टाटा ने टाटा आयरेंस स्टेल कंपनी की स्थापना की थी तो 1907 में और 1912 में पादन शुरू हो गया था Next question है निमलिक्त यहाँ पर आयोग दिये गए है और उनसे समदित सुद्धार दिये गए है तो हंटर आयोग परात्मी शिक्षा से समदित था सेडल आयोग उन्च शिक्षा से स्ट्रैची आयोग आकाल और हैंडरी फावलर आयोग थे टकसाल और सिकोग में सुधार Next है भारत का पहला स्रमिक संग मुंबई हैंड मिल एस्टिशन कब स्थाप्षित किया गया था ठाल सो चरासी में Next question है निमलिक में से किस गुवर्नल जनल के करेकाल में नियमित जर्णगरना परांप हुई थी तो राइटन सरा उप्सन रौड रिपन ठाल सो क्यासी में नियमित हो गई थी ठाल सो बात में अनियमित थी जो कि पहली जर्णगरना मान जाती है Next है रौड मियों के समय में हुई थी निमलिक में से कौन सी गटना रौड जनल के की करेकाल में नहीं थी तो भार्त चस्तर दिनली दर्बार अशित किया गय था ठाल सो 77 में वर्नकुलरड प्रेश्ट एक ठाल सो एवर्रीय ऐटतर में पारिष हुआ था तो इसमें जो पहल नमलित मैं से किन WS değild काल्यकार सबसेखम था कुछ सबसेखम आधिक पूछा गये यहांपर तो सबसे जो कम था वो था यह कर्थम अरल काम कह सबसे आधिक था चुछ तश्व कमें दोल समय दूतें सुरव हो चुका था इसकान से इसका करेकाल से लंबा हो गया नेश्ट कोश्चिन है निमलित वाइसराय को कौल करम में अव्यवस्तित करना है तो इसमें सबसे पहले है एल गरीन पर्थम फेर नौर्थ बुरुक फेर लेंस डाउन ओफेर मिंटो द्वित राइट अंसर ओप्सन ए नेश्ट कोश्चिन है बिडिस असन काल में भारत से अन्य देसों को सिष्ट मंडल भेजे गए थे तो इनका सही काल करम हमें लगाना है मैच करना है मेलकम सिष्ट मंडल 1793 इरान डुरेंड सिष्ट मंडल ये गया था अनसरी सिष्ट मंडल 1904 में तुर्की गया था नेश्ट कोश्चन है निमलिप्त में से कौन सा एक कथन भारतिया प्रिशद अधिनियम 1935 से समंदित नहीं है बरार को बंबई प्रेजिदेंसी में सामिल किया गया ये कथन यहाँ पर सही नहीं दिया गया है जबकि ये सक्ति व्भाजन के लिए संग राजय समवर्ति सोची का निर्मान किया गया प्रांत में द्राय सासन की समाप्ति की गई उडिश और बिहार नए प्रांत बनाए गई ये सही है अंतरिम सरकार की वाइसराय परिशद में उपध्यक्स निमलिक्त में से कौन बने थे तो उपध्यक्स जोपत था वो पणित नहरुजी का था और अध्यक्स वाइसराय होते थे वाइसराय थे नेक्स्ट कुश्चन है लोड लोरेंस के कारेकाल में परिट पंजाब टेनेंसी एक्ट का प्रमुक उदिश्य था तो इसको उदिश्य था अभू स्वामियों की वफदारी हासिल करमा नेक्स्ट कुश्चन है 36UN के उपरात बेटिस भारतिया सरकार की समास भढ़ोर के परतिक्त क्या निती थी अब वो तठस्त रहने लगे थी क्योंकि उँने परे ब्लिढे समास भढ़ोर किये थे तो लोगों ने विद्रोव कर दिया था तो इस प्रकार से ठरस्टाम की क्रांती के बाद ठरस्टाम के बाद उन्हें तर्हस्त तुश तर्षट्स ने ना तो उसका विरोध किया ना सुमर्थन किया भारत्य राश्ट्य यूणन का नामकरन भारत्य राश्ट्या कंग्रेश neutrality किसके अनुमोदन पर किया गये था रहे तो यह है एहो हयूम जो कि भारतिराश्ट अंग्रिस के सचीव रहे नेक्स एहो हयूम कानस के मासचीव के पद पर किस अवदी के दुरान रहे तो वो थे ठाव सब चासी से 1906 के बीच नेक्स कोशन है कानस के अधिवेशन में सरोपर्थन भासन देने वाली महिला कों थी तो क अधिवेशन से समझे असत्यक अधन बताईए तो इसके अधिस्ता मुंबत द्रहाम तुल्ला ने की थी और इसमें धनिसकासन का सविधान धनिसकासन का जिश्धान तस्यूव कर किया गया था यह पशिब मंगाल के एक रोकटा नगर में अवजित हुआ था और इसमें पहल कोशन है दोस्तों नमलिक्त में से किस अधिवेशन के अधिक्षता दादा भाई जिरोजी द्वारा नहीं की गई थी तो 683 में की थी 1906 में भी की थी कलगत्ता में 606 में 696 में नहीं की थी रहामतुल्ला नहीं की थी अभी आमने उपर पड़ा नेक्स्ट कोश्चन है नमलिक्त में से कौन सा अधिवेशन था जिसमें सरोपर्थम किसी भी भारतिये किसी प्रांत का गवर्णने जनल उपस्तित हुआ था तो राइटन से है उप्सन सी मदरास अधिवेशन 1914 वेरी इंप्रोर्टेंट कोश्चन नेक्स्ट कोश्चन है नमलिक्त में से कौन भारतिया राष्ट के सबसे युवा अधिक्स थे तो वो थे अबुल कराम अधाद नेक्स्ट कोश्चन है निमलिक्त में से किस एक मातर अधिवेशन के अधिक्स्ता महंदास क्रमसंद घान्दी जीने की थी 1924 का बेल गाउं जो की करनाटक में है नेक्स्ट है यहाँ पर कंग्रुस के अधिवेशन दिये गए है और कारिया इविसेश्ता क्राची अधिवेशन में क्या हुआ था मोनिक अधिकार समधित प्रस्ताव परित किया गया था इसके अधिक्स्टावला भाई प्रेल में की थी नेक्स्ट है लाहोर अधिवेशन तो इसमें पूर्ण सर्वाजेक का परित किया गया था अधिक्स्ट है नहरू जी गुफाटी अधिवेशन निशोचपविस करेकरताओं के लिए खादी पहना निवारिया कर दिया गया था गया अधिवेशन 1922 में चेंजर्स और नो चेंजर्स का विभाजन हुआ था नेक्स्ट कोश्चन है निम्रित में से किस वर्स का अधिवेशन हुआ जबकि अन्य तीन वर्सों में कोई अधिवेशन नहीं हुआ था तो राइट अंसर है उप्सन यहाँ पर ए 1928 में जबकि 1935-1942 में कोई अधिवेशन नहीं हुआ था नेक्स्ट कोश्चन है भारत के सब्स्टता के पहले अंतिम अधिवेशन के अधिशता किस ने की थी तो राइट अंसर है ओप्सन यहाँ पर जीवत राम भगवान दास किरपलानी किरपलानी जीने की थी जबकि अजादी के बाद डॉक्टर राजिंदर परसाद अधिश चुने जाते हैं नेक्स्ट कुश्चन है बेटिस भारत में शुक्षा वाल्व का सिधानत किस समनित है तो कंगर्स की स्थापना से लालाज पत्राई जीने सिधानत दिया था नेक्स्ट है नमरिक्त में से किसका खतन था कि कंगर्स लौड अफरिन के दिमा की उपज थी तो लालाज पत्राई ये वाल्व सिधानती था नेक्स्ट है नमरिक्त में से किस भारते मेता के नुसार भारत में इंग्रेजों का सासन भारत के लिए देविये वर्दान है तो राइट अंसर है उप्सन सी यहाँ पर गोपलक्षिन गोकले नेक्स्ट है नमरिक्त में से किस गवर्णर जनरल ने भार सचीव हैमिल्टन को पत्तर लिखते वे कहा कि कॉंग्रेज की स्थापना डफरिन की भूल थी वर्दमान में हंग्रेज अंतरकलाई से गुजर रही है मेरी इच्छ है कि मैं मेरे खरेकाल मैं इसे नेश्ट कर दूँ तो टॉड कर जन का ये कथन था नेश्ट कोशिन है नमरिक्त में से कौन से एक महिला कॉंग्रेज के अधिक्स कभी नहीं रही तो एनि बेसेंट उनियू सत्रा सोजी नाइडी उनिसो पत्चीस सें गुप्ता नि Aegiris को दूग जबकि कंदाबनि गाउप्री कभी भी काउपी कंई रही नमरिक्त में से कौन से नेटा कभी कंईari के अधिक्स नहीं बन पाए थे तो गंगादर तिलक भी नहीं बन पाए भी पिचिन्टर पाल भी नहीं और अर्विंद घोस भी नहीं तो प्रोक्त डी अंसर राइट हो जाएगा सवराज मेरा जनम सदी अधिकार है तो यह मैं इसे लेखत रहूंगा यह प्रसिद गदन गंगादर तिलक का है जो उन्होंने निम्नित में से किस अबसर पर कहा था अधिवेशन हुआ नेक्स्ट है भारतिया राष्ट गंगरेशन में पास किया गया इसके दक्सता स्वासंदर बहुत जी ने की थी नेक्स्ट है भारतिया राष्ट गंगरेशन के बहुत चर्चित लखु अलगनों अधिवेशन के अधिक्स थे तो वो थे अंबिका चरण मजूमदार नेक्स्ट है गंगरेशन के उदारवादी चरण 886-1905 का परमुक हुदेशय क्या था तो प्रसास में भारतियों की भागदारी में व्रेदी हो नेक्स्ट है प्रतंतर भारत में कंगरेशन के तीन अधिवेशन तीन विशेश अधिवेशन हुए नेक्स्ट है कलकता अधिवेशन नीशोब इस में ऐसे योग परसाओ का विरोध किस ने किया था चतनजन दास ने इसका विरोध किया था परन्तु बाद में वो इसके समर्थक भी बन गए थे नेक्स्ट है मुंबई का गोकुल दास तेट पाल भवन निमलिक्त में से किस समधित है तो कंगरेस की जो पहली जो बैठक है को यही पर होती है ठाल सब्चासी में नेक्स्ट कोईशन है दोस्तों निमलिक्त में से कोन भारतिय राष्ट कोंगरेस के अंदर निमलिक्त में से कोन भारतिय राष्ट कोंगरेस के दो बार अध्यक्स रहे तो वो थे अंग्रेज डवल्यू वेडर मन इन्होंने ए ओ हयूम की जीवने भी लिखी नेक्स्ट कोईशन है निमलिक्त में से कोन भारतिय राष्ट कोंगरेस के अध्यक्स रहे नेक्स्ट कोईशन है भारत के निमिलिक्त में से किस राज्य में परतंतर भारत में एक भी कौंश अजिवेशन नहीं हुआ तो किस राज्य में नहीं हुआ राज्यस्थान में एक भी नहीं गुजरात में भी हुए हमना चरप्रदेश में बिहार में भी हुआ नेक्स्ट है निम्रिक में से किस भारतिय नेता दोवारा न्यू इंडिया अख़बार मदरा से फ्रकाश्ट किया गया तुराइटन सरह उप्सन D. एनिविसेंट कॉमन विल और नू इंडिया इनके अख़बार थे Next question है सत्य के साथ मेरे प्रियोग यह रचना है मातमादी जी की इसकी उनकी जीवनी है Next question है निम्लिक में से किस कानून को नए अपील नए वकिल नए दलील की विवस्ता का गया है तो रोल टेक्ट Next question है ऐसा यह उन्दरन के बाद कॉमनेश पारटी में दो भाग हो गए Changers और No Changers निम्लिक में से कौन सा एक No Changers था जबकि अन्य Changers थे तो राइटन सरह उपस ने वल्लब भाई पटेल जो की रोडिवादी कह सकते हो Changers होते हैं जो प्रिवर्तनवादी होते हैं यह प्रिवर्तनवादी वल्लब भाई पटेल जबकि यह प्रिवर्तनवादी थे Next question है निम्लिक में से किन वेक्तितों ने पर्थम गोल में समयनर भाग लिया था तो इसमें तेजबाद सप्रू ने भी स्री नवास सास्त्री ने भी C, Y, चिंतामणी ने भी और M, J करने भी तो इन सबी ने पर्थम गोल में समयनर में भाग लिया था जो कि लंदन में अर्जित किया गया था Next question है अंगरे जो के विद जियालारंग अंदरोन की नेता, राने अगर डिनलियो का सम्मन्द काह से था तो राइट अंसर है उपसर यहाँ पर यह गलत होगे नागरेंड इसका राइट अंसर होना चाहिए क्योंकि एक बार मैं भीज को नेट में मनी पुरकर के आया था और वो अंसर गलत माना गया था तो नागरेंड इसका सही अंसर है Next question है गांदी इल्बिन समझोते को कंग्रेस के किस नेता ने भारत के सवेधानिक एतिहास में एक युग प्रवर्तन कारी घटना बताया तो नागरेंड इसका राइट अंसर है भारत में पूर्ण सिल्धानता की मांग करने वाली पहली सरस्था कोन सी थी तो ने भारतिया समयवादी दल इंपोर्टेंट कोशिन है Next question है नमलिक्त में से किस अंदरुन के दुरान मध्य प्रांत महराष्ट करनाटक में कड़े वन नियमुम के विरुद सत्यगरा चलाय गय था तो सविन्य अवग्य अंदरुन के दुरान वन कानूनों के खिलाप जो है सत्यगरा अंदरुन चले Next question है नमलिक्त में से किस अंदरुन के दुरान वानर सेना मंजरी सेना का गठन आंदर प्रदेश में किया गय था तो ये भी सबिन्य अवग्य अंद्रुन के दुरान नेक्स्ट कोईशन है लॉड इर्विन की देपावली घुशना के बाद मुहमद अली जिन्ना द्वारा 14 सरते परसुत की गई जिनमें से कौन सी उनमें सामिल नहीं थी तो प्रांतों के एक समान स्वेथती जाए ये भी थी सिंद्र को बंबई से अलग किया जाए ये भी थी और केंदर सोची और राजे सोची के बाद अवसिश शक्तियां केंदर को नीथ होए नहीं होता है राज्य को दी जाए नहीं की केंदर को केंद्रे विधान मंडल में मुस्लमानों का प्रतिनी दी तो एक तिहाई से कम नहों ये भी सही है तो उप्सन जो सही है वो सही नहीं था यही राइटन सरो जाएगा नेक्स्ट है मुंबई में हुए रोय इंडियन नेवी का सस्त्र विद्रो का प्रण किस जहां से हुआ था तो इनस तलवार से 1946 में और पटेल जी के अगराय के बाद ये जो विद्रोही थे उन्हें आत्मस्मरपन कर दिया था नेक्स्ट क्विश्चन है निमित में से किस नेता को अंत्रिम सरकार में शिक्ष्या विभाग का मंत्री बनाए गये था तो सी राजगुपाद चारी जबकि खाद्या पूर्ती मंत्री थे यहां पर और सजीवन राम का ध्यान निया रहा है जो उनमताई ये साईवित मंत्र नेक्स्ट क्वेश्चन है हिंद सवराज ये गांदी जी के 1909 में रचना की थी जब वो अधक्षन फ्री इंग्लैंट्स दक्षिन फ्रके कियात्रा कर रहे थे भार्त किधर नहरुजी की रचना है देव्येद जिवन ये अर्विन घोस की रचना है सुद्र कौन थे अंबे संद्र में नुक्त सीमा आयों कि अधक्ष्टा किसे ने की थे इसकान से भारतिय भार्त पाक्सान की सीमा को रेड़ क्लीफ सीमा भी का जाता है नेक्स्ट है भारतियों को सता सोब्य जाने सम्मधी एटली घोषणा कब इटी फरवरी 1947 में एटली जो कि उस समय के इंग्नाइड के प्रधारमंत्री थी हुँने घोषणा की थी कि हम जून 1948 तक भारत को छोड़ देंगे और घोषणा कब की थी 20 फरवरी 1947 को निमिक्त कतन किस से सम्मधित है यदि भारत की मृत्यूं होती है तो कौन जीवित रहेगा यदि भारत जीवित रहता है तो फिर कौन मृत्यूं को प्राप्थ हो सकता है राजटन सरह ऑप्षन भी नहरूची next question है ये सुधार इंगलेंड के द्वारा देने योग费 नहीं है और भारत लेने योग费 नहीं है 1919 के सुधार की अधिन्यम के बारे में ये कतन किसका है तो टो ये एनी केसंट का है next question है next question है निमलिक्त में से किस खटना को भारत में क्रांतिकारी गत्विदियों का प्रणम माना जयता है तो राइट अंसर है आपर प्ले कमिशनर रेट की हत्या नेक्स्ट कोशन है निमलिक्त में से कौन हैंडिया होम रूल स्ट्राइटी से समधित नहीं था तो यहनी बेसेंट नहीं थी जबकि धिंग्रा सावरकर और लाला हर्द्याल थे इसकी स्थापना 1905 में होती है श्यामजी किशन वर्मा के द्वारा नेक्स्ट कोशन है वंदे मातरम समचार पत्तर निमलिक्त में से किस के द्वारा से संपादित किया गया था तो अरविंद घोस के द्वारा नेक्स्ट कोशन है वंदे में से किसे भारते सांथ क्रांति की माता का जाता है तो मैडम विकाजी कामा नेक्स्ट है वंदे में से किस क्रांति कारी ने अमरीका में हिंद एस्शोशेशन और अमरीका की स्थापना की थी निमलिक्त में से किस अख़बार के संपाधिक्या में प्रकासित निमलिक्त पंक्ति काफी परसिद हुई अंग्रेज सिरकार के दवन को रोकने के लिए हिंदुस्तान की 30 क्रोड जनता को अपने 60 क्रोड हाथ उठाने होंगे तो यह युगांतर अकबार में यह पंक्तियां छपी थी नेक्स्ट कोश्चन है निमलिक्त में से किस युवा करांती कारी ने कुलकत्ता में स्थित मनी कटला नामक स्थान पर 1908 में बंब बनाने का खरखाना शुरू किया था राइट अंसर है उप्सन डी हम चंदर कारुंगो जहां तक मुझी आदे साइदिनों ने रूस से ये टेनिंग लेख रहाया थे बंबनाने की बंगाल में दो स्थानों पर अनुशिनन समीति की स्थापना की गई थी निमलिक्त में से दोनों स्थानों की पैसान की जिए तो वो थे कलकत्ता और मिदनापूर नेक्स्ट गॉशं है भारत की पहली अंतरिम सर्कार का गठनराजा मेंदर पर्ताप ने अफटान में किया था निमलिक किने इसका प्रधान मंत्री बनाए गए था तो प्रधान मंत्री थे बरक्तुला खान जबकि इसके सर्थापक थे राजा मेंदर परताप merciful नेक्स्ट है काकॉरी ट्रें लूट में ट्रें की चैन खींच कर उसे रोखने का सफर प्रियास किसके दोरा किया गए था तो राजंदर्ड रहडि ने जो ट्रेंड की चैन है वो खाईंची थी next question है नमिलिकमेंसे किस कुरांती कारी ने सरकार के रुद परतक्श उद की खोषणा की थी तो Master Surya Sian next question है नमिलिकमेंसे किस वुक्तितब नहीं है नारा दिया कि एशिया एशिया वालों का है तो रासभीहारी बोस ने next question है Hindustan Republic Association किस तरषे हमने Sanders की हत्याकर निम्लिक्त में से किस का बद्रा लिया था तो उन्हें रादला जित्राई की मित्यों का बद्रा लिया था वैसे सांडर्स को उन्हें गलती से मार दिया था माना किसी और ऑफिसर को था निम्लिक्त में से किन्हें भारतिय सामती का जनक एक अंग्रेजी लिहक के द्वारा का गया था तो वेलेंटाइन श्रोल के द्वारा गंगदर तिलप को कहा गया था और अरे फिर्माज के बारे में उन्होंने ऐसे ही सब्द कही थे Next question है काकोरी टेन लूट के समय निमरिक्त में से किस करांतिकारे की चादर खळणा सतर पर ही छोट गई थी जिसके क़िस करांतिकारे का पता लगा सकी थी तो important question है बनार्खी लाद जी की जो है चादर घथना सतर पर छुट गई थी नेश्ट क्वेशन है यहां पर हमें सुमिलित करना है सब्देशी भांदव सुमिती अश्वनी कुमार्दत हिंदुस्तान रिप्रब्लिक एशोशियेशन सिचिंदर नाथ सान्याल इंडियन रिप्रब्लिक आर्मी मास्टर सूरिय सैन हिंदु ध्रम संग चापेकर भंदू नेश्ट क्वेशन है यहां पर भी हमें उधम सिंग इन्होंने क्या था माइकल डायर की हत्य की थी नंदन में वदनलार धिंगरा इन्हें करजनवाईल की हत्य की थी अर्विंद घोस का समन्द अलिपूर बंकांट से हैं नेश्ट राम परसाद बिसमिल का कोरी टेन रूट नेश्ट है निमलिक में से किसी एक वेक्तितों दौरा परतंतर भारत में अंतरिम सरकार का गठन नहीं किया गया था तो रास बिहारी बोस के दौरा बाकी सब में अंतरिम सरकार का जो गठन है वो कहीं न कहीं किया था नेक्स्ट है 1906 में निमलिक में से किसके नितितों में एक टिस्ट मंडल ततकाली निवाइसरायल और मिन्टों से सीमला में मिला ताकि मुस्लमानों के लिए एक विशिष्ट स्थिती की मांग कर सके तो राइट अंसर है उप्सन सी सर अगाखा इसके बाद ही मुस्लमानों की स्थापना ढाका में होती है नेक्स्ट है मुस्लमानों के किस अदिवेशन में स्रवपर्थम प्रितक मिन्वाचक मंडल की मांग की गई थी तो 1908 का मिसर जो है जो अजिवेशन हुआ मुस्मिन लिखा उसमें नेक्स्ट है लिख में सेकिस ने सरव पर्थम उत्र पश्वी भारत में सुसंगठित या संगठित मुस्मिन राज्य के निमान की परिकल पना की थी तो मुम्मद एकबाल ने की थी 1930 में नेक्स्ट है भारतिय समयवादी दल ने सरो परथम फूंड सुराजे की अधिकार की मांगी थी सबसे पहले समयज्जेवादी दल ने हिए मांगी थी इसके परथम महामंतरी कौन थे तो SP घाटे इसके परथम महामंतरी थे नेक्स्ट कोशिन है निमलिक्त में से कौन जश्टिस पार्टी के संस्थापक सदस्थे नहीं थे तो इसमें CRED ने थे जबकि मुदालिय नायर और चेनी ये सभी इसके संस्थापक अध्यक्स थे सदस्थे थे नेक्स्ट है जैप्रकास्त नारेण अशोक महता मेनू मसानी निमलिक्त में से किस दल से जुड़े हुए थे तो वो कौंगरेश शमाजवादी पार्टी से जुड़े हुए थे नेक्स्ट कोशिन है दक्षिन भारत में आतम समान अंदोन निमलिक्त में से किन के द्वारा चलाए गए था तो रामा स्वामी नायकर के द्वारा आतम समान अंदोन चलाए गए था नेक्स्ट कोशिन है निमलिक्त में से किसे पाकिस्तान में बाबा एक कौम कहा जाता है तो मुहम्मद अभी जिन्ना को जिस पकार से भात में राश्क्रिता गानी जीओ कहा जाता है मुस्मिन लिग ने निमलिक्त में से कौन सा कारिया कालकरम के अनुसाल सबसे पहले किया था तो मुक्ति जिवस मनाया था कब मनाया था जब कौनिस के मंत्री मडूल ने ट्याग बत्तर दिया था नेस्ट कोश्चन है मुहम्मद अली जिन्ना को हिंदू मुस्मिन एकता का परतिक निमलिक्त में से किसके दोरा का गया था तो ये किसके दोरा का गया था इसमें राइट अली जिन्ना एक राष्टवादी नेता होते थे प्रंतु बाद में वो संपर्दाइक हो गए नेक्स्ट है भारत के अंत्रीम सरकार में मुस्मिन निमलिक्त में से किसे संचार मंत्री जो पद हो दिया गए था तो वो थे राइट अन्सर उप्सन ए अब्दुल्रब निश्टार नेक्स्ट है राज कुपाल सारी फर्मोले से समधित निमलिक्त में से कौन सा एक आसकते है राइट अन्सर उप्सन से यहाँ पर मुस्मिन लिगने से फर्मोले को इसका स्वागत किया था स्वागत नहीं किया था इसका मदल राया सिर्कार कर दिया था बाकी इसमें सभी उप्सन यहाँ पर सही है आप पड़ सकते हैं नेक्स्ट कुशन है भारतिया कमिनिश्ट पार्टी के निमलिक्त में से किस दसे ने लाहूर से इंकलाब नाम से पत्रिका प्रकासित की थी तो रायटन से राय उप्सन से गुलाम हुसेन नेक्स्ट कुशन है दोस्तों निमलिक्त में से किस दल ने सरो पर थम एक मई को मजदूर दिवस मनाया था तो वो थी मजदूर किशान पार्टी नेक्स्ट कुशन है भारते कमिनिश्ट पार्टी पर 1934-1942 तक परतिबंद रहा यह परतिबंद किस कान से हटाय गया था क्योंकि उन्होंने दिविते विश्युद में ब्रिटिस सरकार का जो है वो सियोग दिया था उसके पक्स में थे नेक्स्ट कुशन है निमिलिक्त वामपंति दलों और उनका संस्थापक का सही मिलान करना है भारतिय समयवादी दल तो MN, Roy, कॉंग्रेस समाजवादी पार्टी जैपरकास नैन भारतिय बाल्शविक पार्टी अजीत रॉय फर्वर्ड ब्लॉक शुभाषदर बोस नेक्स्ट कुशन है निमिलिक्त में से किस राजनेता की रचिना इंडिया विंस फ्रीडम है फ्रीडम मिंस आजाद तो यहाँ पर आजाद आजाद आजाएग अंसर राइट भी नेक्स्ट वर्शन है निमिलिक्त में से कौन सी समीती मुस्रिम लिग द्वारा कंग्रेसी प्रांतों में मुस्रमानों परतेचार के लिए जाँ समीती बनाएगी थी तो यहाँ तन सरह उपसन ए पिरपुर समीती नेक्स्ट है पाकिस्तान निर्मार सम्मंदी विभिन योजनाएं जो मुस्मिम लिग ने बनाई थी उन में से एक है डॉक्टर लतीफ योजना निमलिक में से कौन सा एक प्रस्ताव इसमें सामिल नहीं था तो राइटल सरय उप्सन सी 50,000 से अधिक अबादी के महानगरों को स्वाइटता प्राप्त बारोज में बदलना बाकि यहां पर यह सही है इस योजना के बारे में नेक्स्ट कोश्चन है पाकिस्तान का निर्माता जिन्ना या मुहमद इकबाल नहीं वरन मिंटो था यह कतन किस राजनेता का है तो यह राजनेता प्रसाजी ने कहे थे नेक्स्ट कोश्चन है भारत का स्विधान मुख्य रूप से निमलिक्त में से किसका परवर्तित और विक्षित रूप माने जता है तो 1925 का अधिनियम नेक्स्ट कोश्चन है यदि सारा भारत भी आग की लफ्टों में घिल जाए और फिर भी पाकस्तान नहीं बनेगा यदि कॉंग्रेश विभाजन चाहती है तो वह मिरे श्रीव पर ही होगा क्योंकि जब तक मैं जीवित हूँ भारत को विभाजित नहीं होने दूँगा तो यह गांदी जी के कतन प्रत्व संप्रदाई दंगों के वह रहारत विभाजिन में इंसध में कोसा साइक कथन मांट बेटन योजिना के समंध में आशकश त्य है तो आशकश तर्ण के परइशन कहां है extend करना पर CR तो कॉंगरिस और मुस्विम लीग दोनों ही मांटमेटिन योजनों को से विकार किया, दोनों नहीं, उसी के अधार पर भारतिया सुर्ट नतता अधिनिया 1947 से बेटी संसद में पारित किया गया, जिसकी तीथी थी, तो जुलाई, थार जुलाई 1947 में पारित किया गया था, न मिलिक्ट में से कों सा ए स्रेणी में सामिल था, तो रइतंसर है, उप्शन, यहाँ पर असं, जो समें बड़े बड़े राज़े थे वो है श्रेणी में थे, नेक्स्ट है, तो समें राजिस्थानिक राज्या नहीं होता था, नेक्स्ट है, क्योंकि वहाँ पर mostly रियास्ते थी तो cabinet mission योजना की अंतरगत स्विधान सभा का निमान किया जाना था इसके नुसार निमलिक्त में से कौन सा कथन ऐसकते है तो आइटन सरह है 78 ए देशी रियास्तों के परती निधी होंगे ये कथन cabinet mission की योजना के अंतरगत स्विधान सभा किस जो थी सर्ते उसमें नहीं थ निमलिक्त में से किस रियास्त के परतिने दी सर्थान समय में सामिल MAR freedoms की निमलिक्त में से किस दिनाको स्विधान पर अस्ताक्सर किए गये थे और इसी दिन प्रस्तावने से में जोड़े गी थी 29 नौंबर Millennium 1489 को स्रिधान बनकर त्यार हो गये था प्रणतु सको 26 जनौर्य उग्याश को लाओ किया गये था प्रंतु इस दिन सिर्धान दिवस्त बनाते हैं नेश्ट कोशिन है लगबा कितने समय तक एक मातर भारते चकरवर्ती जो भारती अ था चकरवर्ती राज गोपालचारी भारत की गोवर्नर जनरल पद पर शोबित रहे तो उठारा महा तक रहे थे नेश्ट कोशिन है निमलिक्त में से किनोहोंने शोशन महीन समाज की स्थापना के उज़ेसे से स्रोध्य योजना प्रसूत की थी तुराइटन सराय उप्सन बी जैप्रकास नरायन नेश्ट कोशिन है भारत का विकास नियोजित तरीके से करने के लिए 15 मार्च 1950 को योजना आयोका गठन किया गया जिसके अनुसार 5 वर्सों के लिए योजना बना कर विशेश अक्षेत्रों में विकास करना था पर्थम पंच्वर्सी योजना निमलिक्ति में से किश शेत्र के लिए थी तो कुशी के लिए नेश्ट कोशिन है निमलिक्ति में से कौन सा राज्या प्रूर्गठन आयोक से नहीं जुड़े थे तो वो पीसी महाल नोबिस नहीं थे जबकि फजल आरीस के अधक्स थे इसके साथ कंजूरू और पणिकर थे नेश्ट है निमलिक्ति में से किस मामले में उस्तम लिए लिए ने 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 दिया कि प्रस्तावना सिर्धान का भी भाग है नेश्ट कोश्चन है नेश्ट कोश्चन है नेश्ट कोश्चन है यहाँ पर आगे पॉलिटिकल साइंस के समझे कुछ कोश्चन है दोस्तों इसको हम छोड़ देते हैं तो आज की वीडियो में इतनी यह कोश्चन अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इसको ज़्यादा ज़्यादा दोस्तों तक सेल करें और अगर आप चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब जरू करने दोस्तों धन्यवाद